Good morning everyone and welcome back to KS Educational with Supraveen. Directly main मुद्दे पे आते हैं। कब तुम्हारा IBPS clerk pre का रिजल्ट आएगा, इसका वेट कर रहे हो। और आपने ये भी देखा कि IBPS clerk pre का रिजल्ट आने के बाद आपके पास कितना कम टाइम बचेगा और इसके मेंस के एग्जाम का डेट भी आपको पता है जो कि सेवन्थ ऑफ अक्टूबर है। मिला जुला करके अगर आज से देखा जाए तो एक महीना। अब देखो, इससे पहले भी हमारे पास आरआरबी का पीओ और क्लर्क दोनों का रिजल्ट आया और उसके बाद मेंस का डेट भी आपको पता। उन दोनों के बीच में आपको गैप कितना मिला? बिल्कुल नहीं। अगर यही बात को समझो तो तुम्हारे IBPS clerk pre का जो रिजल्ट आना है वो माइट बी ऑन थर्ड और fourth of week of September आना है। ठीक है, मुद्दे की बात यह है कि कैसे इस एग्जाम को क्लियर करोगे अगर उस डेट का इंतजार करोगे तो। तुम्हारे पास अभी मिला जुला करके जो एक महीना का टाइम है, इस एक महीने के टाइम में अगर तुमने मॉक टेस्ट लगाना स्टार्ट कर दिया, मेमोरी बेस्ड पेपर का अगर प्रैक्टिस करा है तुमने, तो ये एग्जाम कोई नहीं रोक सकता आपको निकालने से। क्योंकि एक अपॉर्चुनिटी जो IBPS आरआरबी और आरआरबी में पीओ और क्लर्क का मिल चुका है जिनको, उनके लिए तो बहुत अच्छा है कि साथ साथ उनका IBPS clerk मेंस का भी प्रिपरेशन हो रहा है। बट जिनका ये एग्जाम नहीं हुआ वो सोचो अपने लिए कि आपके पास बस और बस एक अपॉर्चुनिटी अब IBPS clerk बचा है और उसके प्री का अगर आप रिजल्ट का वेट कर रहे हो तो सिलेक्शन बहुत टफ हो जाएगा आपके मेंस में इन चांस, क्योंकि यहाँ पर तो बस आपको कट ऑफ क्लियर करना है और कट ऑफ क्लियर मतलब हो गया। लेकिन मेंस में सोचो, मेंस में आपको बस कट ऑफ क्लियर नहीं करना है बल्कि अच्छा स्कोर लाना है ताकि आपका सिलेक्शन हो पाए। क्योंकि मेंस में जितना ज़्यादा नंबर लाओगे उतना आपका सेफ जोन में जाना बहुत ज़रूरी है, उतना आपका श्योरिटी बढ़ जाता है। तो IBPS clerk pre के रिजल्ट का वेट मत करो तुम लोग। और यहाँ पर जो रिजल्ट का डेट है माय डियर फ्रेंड्स वो है थर्ड या fourth of week of September आ जाना है। और जब रिजल्ट आना होगा तब तो आ जाएगा, आपको बिल्कुल पता चल जाएगा। लेकिन अगर इसके लिए आपने मेंस को अपना इम्पैक्ट कराना तो डेफिनेटली वो बहुत ज़्यादा आपके लिए अच्छा नहीं होगा। तो क्लियर है एजेंडा, बिल्कुल क्लियर है आप लोगों का कि यहाँ पर से आप लोगों को मेमोरी बेस्ड और मॉक टेस्ट लगाना स्टार्ट करना है ताकि आपके मेंस में कोई अड़चन ना आए और आपका मेंस ये वाला क्लियर हो जाए। ठीक है, तो IBPS clerk pre का जो रिजल्ट है उसको यहाँ पर आप लोग बिल्कुल थर्ड और फोर्थ सितंबर, थर्ड और फोर्थ वीक ऑफ सितंबर के लिए छोड़ दें और वहाँ पर जब आपका रिजल्ट आएगा तो आप देखेंगे कि आप डायरेक्टली IBPS clerk मेंस के लिए अपीयर हो रहे हैं और वहाँ पर आपका तैयारी का जो लेवल होगा ना वो बहुत अच्छा होगा। ठीक है, तो ये चीज़ बिल्कुल क्लियर रखना है और आगे फोकस करना है अपने मेंस के लिए।